Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल THE SPEED STUDY में एक बार फिर से स्वागत है। हम लोग जो है करंट अफेयर डिस्कस कर रहे हैं और करंट अफेयर में मैंने कल पहला पार्ट दे दिया था जिसमें आपको जो है चौंतीस क्वेश्चन मैंने बता दिए थे। आज उसी के आगे हम चर्चा करेंगे और पूरे मार्च का हम तीन सौ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। इसको आप अपनी कॉपी में लिख लीजिए। अगर इसकी पीडीएफ चाहिए हो तो आप कमेंट में हमें बताएं तो हम इसकी पीडीएफ भी आपको अवेलेबल करवाएंगे। तो आज हम अगला देखेंगे। टोटल जो है आज हमारा सौ क्वेश्चन पूरा हो जाएगा। कल तक हमने जो है चौंतीस क्वेश्चन, चूँकि कल फर्स्ट डे था इसलिए मैंने चौंतीस क्वेश्चन बताया, आज उसके आगे बताऊंगा। तो चलिए हम देखते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है विश्व श्रवण दिवस। विश्व श्रवण दिवस जो है किस साल मनाया जाता है? पहला ऑप्शन तीन मार्च, दूसरा एक मार्च, चौथा दो मार्च, पांचवा चार फरवरी। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा तीन मार्च, यानी कि विश्व श्रवण दिवस जो होता है, विश्व श्रवण दिवस जो होता है वो विश्व स्तर पर तीन मार्च को मनाया जाता है। फिर आगे है, किस बैंक ने कोरोना वायरस के प्रकोप से निपटने के लिए बारह बिलियन की सहायता की घोषणा की है? तो वो हमारी विश्व बैंक जो वर्ल्ड बैंक है, वर्ल्ड बैंक ने जो है बारह बिलियन सहायता की घोषणा की है। फिर आगे देखिए, किसको मुंबई में बीसीसीआई की क्रिकेट सलाहकार समिति द्वारा राष्ट्रीय चैनल पैनल का अध्यक्ष बनाया गया है? तो वो हैं हमारे कौन? सुनील जोशी जी। सुनील जोशी जी को बीसीसीआई की क्रिकेट सलाहकार समिति का जो है द्वारा राष्ट्रीय चयन पैनल का अध्यक्ष बनाया गया है। फिर आगे हम देखेंगे badminton Asia ship novel corona virus प्रकोप उपेंद्र वुहान किस शहर में स्थानांतरित कर दिया गया है? तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा मनीला में। तो जो badminton Asia ship Asia championship है वो नोवेला मतलब कि नोवेल कोरोना वायरस के चलते कहाँ पे स्थानांतरित कर दिया गया? मनीला में। फिर आगे हम देखते हैं अगला जो है हमारा, अगला लिखा है हमारा कि चालू वित्त वर्ष के दौरान एशिया मतलब ग्रामीण बैंकिंग प्रणाली में नाबार्ड द्वारा कितनी राशि का निवेश किया गया है? ठीक, तो जो हमारी ग्रामीण विकास प्रणाली है उसमें नाबार्ड द्वारा जो है एक दशमलव छियालीस लाख करोड़ रुपए का जो है क्या किया गया है, निवेश किया गया है। आगे देखते हैं हम, अगला जो है लिखा है कि सैफाली वर्मा किस खेल से संबंधित हैं? तो जो सैफाली वर्मा हैं वो हमारी किससे संबंधित हैं? क्रिकेट से संबंधित हैं। फिर आगे देखते हैं, अड़सठवीं अखिल भारतीय पुलिस एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2019 किस राज्य द्वारा आयोजित हुई? तो ये जो है हरियाणा के द्वारा आयोजित हुई। फिर देखते हैं किस देश के साथ मंत्रिमंडल ने स्वास्थ्य के क्षेत्र में सहयोग करने के लिए एक समझौते ज्ञापन को मंजूरी दी है, तो वो है आइवरी कोस्ट को। किस शहर में India pharma and India medical device 2020 का सम्मेलन आयोजित किया जाएगा? तो देखिए किस शहर में किया जाएगा, ये किया जाएगा गांधीनगर में, जो कि कहाँ है, गुजरात में है। फिर आगे देखेंगे केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सार्वजनिक क्षेत्र के 10 बैंकों के 4 बैंकों में विलय होने के व्यापक एकीकरण को मंजूरी दी। विलय किस दिन से प्रभावी है? तो हमको ये बताना है विलय किस दिन से प्रभावी है, तो वो होगा 1/4/2020, यानी कि 1 अप्रैल 2020 से ये प्रभावी हो जाएगा। फिर आगे देखते हैं किस शहर में भारतीय सेना की अंतर्राष्ट्रीय संगोष्ठी प्रज्ञान सम्मेलन 2020 आयोजित हुई? तो जो प्रज्ञान सम्मेलन 2020 है ये हमारी नई दिल्ली में हुई थी। फिर देखिए कौन सा शहर 108वीं भारतीय कांग्रेस की मेजबानी करेगा? जो कांग्रेस की एक सौ आठवीं आठवीं सत्र चलेगी कांग्रेस सत्र की, भारतीय विज्ञान कांग्रेस की, उसकी मेजबानी कौन करेगा? पुणे करेगा। फिर देखते हैं किस देश को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है, मतलब किस दिन को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है, तो वो है हमारा 3 मार्च। ती-, अ, एक मिनट रुक जाइएगा, 4 मार्च होगा। 4 मार्च को जो है राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस मनाया जाता है। फिर देखिए भारतीय विज्ञान कांग्रेस 2021 का महासचिव किसे चुना गया है? तो जो 2021 का महासचिव है वो वि-, विजय लक्ष्मी सक्सेना को चुना गया है। किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने स्टूडेंट हेल्थ कार्ड योजना की शुरुआत की है? तो स्टूडेंट हेल्थ कार्ड की शुरुआत जो की गई है वो जम्मू कश्मीर के द्वारा की गई है। फिर आगे देखिए कर्मचारी भविष्य निधि संगठन, ठीक, कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ईएफओ ने, एक मिनट रुक जाइएगा, कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ईएफओ ने भविष्य निधि में जमा ब्याज दर को 2019-20 के लिए 8.5% तक घटा दिया। तो E F, E P F O का मुख्यालय कहाँ है? तो ई पी एफ ओ का जो मुख्यालय है वो हमारा कहाँ पे है? तो देखते हैं, उसका जो मुख्यालय है हमारा, अ, रुक जाइए, इसमें जो है, अ, कुछ ऑप्शन नहीं दिख रहे, तो ये मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, इसको आप जो है करके बताइएगा कमेंट में कि कहाँ पे इसका मुख्यालय है। ठीक, आगे देखते हैं, लिखा है कि आरबीआई ने किस यस बैंक का प्रशासक नियुक्त किया है? तो आरबीआई ने किसे यस बैंक का प्र-, संस्थापक नियुक्त किया है? तो जो प्रशासक है यस बैंक के, वो कौन है? वो है हमारे प्रशांत कुमार। फिर देखिए यस बैंक में निकासी सीमा क्या है? तो यस बैंक की जो निकासी सीमा है वो पचास हज़ार है। किसे नारी शक्ति पुरस्कार के लिए चुना गया है? तो नारी शक्ति पुरस्कार के लिए यानी कि कीर्तियानी कार्तियानी अम्मा और भागीरथी अम्मा, दोनों लोगों को जो है किसके लिए चुना गया है? नारी शक्ति पुरस्कार के लिए। फिर देखिए संयुक्त राष्ट्र के पूर्व प्रमुख जेवियर पेरेज डी क्यूलर, जिन्होंने 1981 से उन्नीस सौ इक्यानवे तक संयुक्त राष्ट्र महासचिव के रूप में कार्य किया, इनका निधन हो गया। यह किस देश से संबंधित थे? तो यह जो है पेरू से संबंधित थे। आगे चलते हैं, लिखा है गैरसैंण किस राज्य की ग्रीष्मकालीन राजधानी होगी? तो गैरसैंण जो है ये हमारी उत्तराखंड की शीत ग्रीष्मकालीन राजधानी होगी। किस राज्य सरकार कोविता उत्सव का आयोजन करेगा? कोविता उत्सव का आयोजन ये हमारा पश्चिम बंगाल करेगा। कौन सा शहर 2023 में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की मेजबानी करेगा? तो 2023 में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की मेजबानी कौन करेगा? मुंबई करेगा। किस दिन से देश भर में जन औषधि सप्ताह मनाया गया? तो जन औषधि सप्ताह जो मनाया गया वो एक मार्च से सात मार्च के बीच को मनाया गया। सेबी द्वारा कौन सा ऐप लॉन्च किया गया जो संस्थाओं को शिकायत दर्ज करने की अनुमति देगा? तो वो है हमारा सेबी स्कोर्स। सेबी स्कोर्स जो है ये ऐसा ऐप है जो कि शिकायत दर्ज करने की अनुमति देगा। फिर आगे देखिए, किस शहर में ग्लोबल आयुर्वेद फेस्टिवल जी ए एफ आयोजित किया जाएगा? तो ये जो आयोजित किया जाएगा ये हमारा कोच्चि में आयोजित किया जाएगा। आगे देखते हैं, है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस हर साल किस दिन को मनाया जाता है? तो जो हमारा अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है वो हर साल जो है आठ मार्च को मनाया जाता है। यूएसए स्थित संगठन फ्रीडम हाउस द्वारा फ्रीडम इन द वर्ल्ड 2020 की रिपोर्ट के अनुसार भारत की रैंक क्या है? तो फ्रीडम इन द वर्ल्ड 2020 की रिपोर्ट के अनुसार भारत की रैंक तिरासी है। किस राज्य में चार चापचर कट महोत्सव मनाया गया? चापचर कट महोत्सव जो है ये हमारा मिजोरम में मनाया गया। किस राज्य में नमस्ते ओरछा त्यौहार मनाया गया? तो नमस्ते ओरछा त्यौहार ये हमारा मध्य प्रदेश में मनाया गया। फिर आगे देखिए, किसको नई दिल्ली में चौथे टाइम्स ऑफ इंडिया, ठीक, चौथे Times of India sports award 2019 में sports person of the year के रूप में नामित किया गया? तो वो किसे किया गया है? वो किया गया है पीवी सिंधु जी को, पीवी सिंधु जी को नामित किया गया है। फिर आगे देखिए, खेलो इंडिया महिला हॉकी लीग अंडर 21 का पहला चरण किस शहर में आयोजित किया जाएगा? तो ये जो पहला चरण है खेलो इंडिया का, ये हमारा जो है अंडर, मतलब कि खेलो इंडिया जो महिला वाला है ये हमारा नई दिल्ली में आयोजित किया जाएगा।
फिर आगे देखिए, किस शहर में भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग ने प्रतिस्पर्धा कानून के अर्थशास्त्र पर पांचवें सम्मेलन का आयोजन किया? तो जो पांचवें सम्मेलन का आयोजन किया गया है वो कहाँ किया गया है? नई दिल्ली में किया गया है। आगे देखते हैं, किस शहर ने भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग सीसीआई ने प्रतिस्पर्धा कानून के अर्थशास्त्र पर पांचवें राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया? तो जो पांचवें राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया है ये कहाँ किया गया है? नई दिल्ली में किया गया है। किसको मुख्य सूचना आयुक्त बिमल जुल्का ने सूचना आयुक्त केंद्रीय सूचना आयोग सीआईसी के रूप में शपथ दिलाई? तो जो सीआईसी के रूप में शपथ दिलाई गई है वो किसे दिलाई गई है? अमिता पांडोव को दिलाई गई है। फिर देखिए, हरियाणा के पूर्व मंत्री का क्या नाम है जिनका हाल ही में निधन हो गया? तो हरियाणा के पूर्व मंत्री थे जिनका नाम था मांगे राम गुप्ता, इनका जो है हाल ही में निधन हो गया है। फिर देखिए, किस शहर में चौवालीसवां शतरंज ओलंपियाड, ठीक, ओलंपियाड आयोजित किया जाएगा? तो जो चौवालीसवां शतरंज ओलंपियाड है ये कहाँ पे आयोजित किया जाएगा? ये आयोजित किया जाएगा मास्को में। फिर देखिए अगला लिखा है, पूर्व भारतीय सलामी बल्लेबाज वसीम जाफर ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की है, वह किस राज्य से हैं? तो जो ये मतलब कि वसीम जाफर हैं ये जो है किस शहर से हैं? तो ये महाराष्ट्र से हैं। फिर देखिए, किसने 2017-19 मतलब 2017 से 2019 की अवधि के लिए सातवां डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार जीता है? तो जो सातवां डॉक्टर एम एस स्वामी पुरस्कार जीता है वो किसने जीता है? वी प्रवीण राव ने। कौन सा राज्य सहा मतलब स्वयं सहायता समूह के लिए एक विशेष विभाग मिशन शक्ति खोलेगा? तो जो मिशन शक्ति खोलेगा वो खोलेगा उड़ीसा सरकार। कौन भारतीय तटरक्षक बल की पहली महिला डीआईजी बन गई हैं? तो जो भारतीय तटरक्षक बल है उसकी पहली महिला डीआईजी बनी है कौन? नुपुर कुलश्रेष्ठ बनी है। कौन बना है? नुपुर कुलश्रेष्ठ। फिर आगे देखिए, किसने the adventure of the daredevil democrat नाम से एक कॉमिक बुक जारी की है? तो जो जारी की गई है वो किसने की है? नवीन पटनायक ने की है। आरबीआई के डिप्टी गवर्नर का नाम क्या है जिन्होंने हाल ही में इस्तीफा दे दिया? तो आरबीआई के डिप्टी गवर्नर जिन्होंने हाल ही में इस्तीफा दे दिया वो है एन एस विश्वनाथन। फिर आगे देखिए, जनेज जानसा किस देश के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं? तो जो जनेज जानसा हैं ये हमारे स्लो स्लोवेनिया के प्रधानमंत्री बन गए हैं। फिर देखिए डेनिस सिमगल किस देश के प्रधानमंत्री बन गए हैं? तो डेनिस सिमगल जो हैं वो हमारे यूक्रेन के प्रधानमंत्री बन गए हैं। फिर देखिए कौन प्यूमा का नया ब्रांड एम्बेसडर बन गया है? तो प्यूमा का जो नया ब्रांड एम्बेसडर है वो करीना कपूर को बनाया गया है। फिर देखिए बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन का पांचवें संस्करण की मेजबानी कौन करेगा? तो जो बिम्स्टेक है इसका पांचवें मतलब सम्मेलन की मेजबानी म्यांमार करेगा। फिर आगे चलते हैं, लिखा है किस राज्य को घरेलू सोलर रूफटॉप इंस्टॉलेशन के लिए सूची में पहले स्थान पर रखा गया है? तो जो हमारा घरेलू रूफटॉप है, सोलर रूफटॉप है, इसमें गुजरात को पहले नंबर पर रखा गया है। कौन 500 टी ट्वेंटी खेलने वाले पहले खिलाड़ी बने? तो 500 टी ट्वेंटी खेलने वाले पहले खिलाड़ी किरोन पोलार्ड बने। फिर देखिए दिग्गज अभिनेता मैक्स वान सिडो का हाल ही में निधन हो गया, वह किस देश से थे? तो जो वान सिडो थे, मैक्स वान सिडो, ये जो है हमारे कहाँ से हैं? स्वीडन से हैं। फिर देखिए पेटीएम के साथ साझेदारी में किस मेट्रो रेल लिमिटेड ने एक क्यूआर कोड आधारित <clears throat> मेट्रो टिकटिंग प्रणाली शुरू की है? तो वो किसने शुरू की है? वो हैदराबाद ने शुरू की है। आगे देखते हैं किस देश ने सार्वजनिक परिवहन को मुक्त कर दिया है? तो जो हमारे लक्समबर्ग है, लक्समबर्ग ने सार्वजनिक परिवहन को मुक्त कर दिया है। ठीक, आगे देखते हैं अगला लिखा है किस देश ने मेलबर्न में भारत को हराकर रिकॉर्ड पांचवी बार आईसी आई आईसीसी पहली यानी कि महिला टी ट्वेंटी विश्व कप जीता है। फिर से देखिएगा किस देश ने मेलबर्न में भारत को हराकर रिकॉर्ड पांचवी बार आईसीसी महिला टी ट्वेंटी कप जीता है? तो वो जीता है किसने? ऑस्ट्रेलिया ने। फिर देखिए केंद्रीय युवा मामलों में और खेल मंत्री किरण रिजिजू ने किस शहर में खेलो इंडिया विंटर गेम्स के दूसरे चरण का उद्घाटन किया? तो किस कहाँ पे किया है? ये गुलमर्ग में किया है। किसने पश्चिम बंगाल के कल्याणी में आइजोल एफसी को हराकर हीरो आई लीग चैंपियंस 2019-20 जीता है? तो वो किसने जीता है? मोहन बागान ने जीता है। संयुक्त राष्ट्र के अर्थशास्त्रियों ने नोवेल कोरोना वायरस के प्रकोप के कारण दुनिया भर में एफडीआई में कितने गिरावट का अनुमान लगाया है? तो एफडीआई में जो गिरावट का अनुमान लगाया गया है वो लगभग 15% गिरावट का अनुमान लगाया गया है। फिर देखिए 2018-19 में एफडीआई प्रवाह जो है अमेरिकी डॉलर के रिकॉर्ड पर रहा, मतलब कितनी अमेरिकी डॉलर के रिकॉर्ड पर रहा, जो कि एक वित्तीय वर्ष के लिए सबसे अधिक रिकॉर्ड था। तो वो है हमारा किस कितना रुकिएगा, वो हमारा बास, बासठ मिलियन रहेगा। किस राज्य को पोषण अभियान के समग्र कार्यान्वयन के लिए देश में प्रथम स्थान दिया गया? तो देखिए समग्र कार्यान्वयन के लिए जो देश में पहला स्थान दिया गया वो किसे दिया गया? वो दिया गया हमारा आंध्र प्रदेश को दिया गया है। ठीक, किसको? आंध्र प्रदेश को दिया गया है। फिर आगे देखते हैं, किसने आईआईएम बेंगलुरु में महात्मा गांधी राष्ट्रीय फेलोशिप कार्यक्रम का शुभारंभ किया? तो वो किया है महेंद्र नाथ पांडे ने। किस शहर में संस्कृति मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने जलियांवाला बाग शीर्षक नामक प्रदर्शनी का उद्घाटन किया? तो ये कहाँ पे किया? नई दिल्ली में किया गया है। ठीक, कहाँ किया गया है? नई दिल्ली में किया गया है। फिर आगे देखिए, जन औषधि दिवस किस दिन मनाया जाता है? ये फिर से रिपीट हो गया, सात मार्च को मनाया जाता है। शिवपाल सिंह ने टोक्यो में आने अपने पहले ओलंपिक खेल के लिए क्वालिफाई कर लिया है, वह किस खेल से संबंधित है? तो शिवपाल सिंह जो है वो किस खेल से संबंधित है? वो भाला फेंक से संबंधित है, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन हमारा सही हो जाएगा। फिर आगे देखते हैं, लिखा है बीएसएफ का अस्थायी प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? तो जो बीएसएफ के स्थायी प्रमुख हैं वो एसएस देसवाल हैं। फिर आगे देखिए, हाल ही में यूएनडीपी द्वारा जारी किए गए gender social norms index report में कौन सा देश महिलाओं के खिलाफ पक्षपात करने में शीर्ष पर है? तो महिलाओं के खिलाफ पक्षपात करने में पाकिस्तान जो है वो शीर्ष पर है। किसकी अध्यक्षता में आपदा जोखिम न्यून न्यूनीकरण के लिए राष्ट्रीय मंच का पुनर्गठन किया गया है? तो वो किया गया है किसको? अमित शाह को। किसको BBC Indian sportsman of the year के रूप में सम्मानित किया गया है? तो BBC Indian sportsman of the year किसे चुना गया है? पीवी सिंधु को चुना गया है। किसको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया है? तो लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड जो है पीटी उषा जी को दिया गया है। तो ये हमने जो है आज तक सौ क्वेश्चन को डिस्कस किया, सौ प्रश्नों को हमने जो है डिस्कस किया है। और इसके आगे जो है आप लोगों को लगातार ऐसे ही वीडियो देती देते रहेंगे हम। आप लोग इसको जो है अपने नोट्स में लिखना चाहें तो आप लोग नोट्स लिखते रहें। और पूरा हर महीने का, भाई अगर आपको हर महीने का इकट्ठा मिल जा रहा है करंट अफेयर तो फिर आपको कहीं और भटकने की ज़रूरत नहीं है। करंट अफेयर मैं आपको पूरा करवा दूंगा, ये मेरी गारंटी है। आप हमारे साथ बने रहिए। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो।